चोना नू लेके एक्जिट पोल दे मामले ते स्यासत पखी दिखाई दे रही है जिसे चल दे श्रोमनी अकाली दल संयूक्त दे मुखी सुखदेव सिंग्ट इंसा दे वलो कहा गया कि एक्जिट पोल अलग लगने हर कोई अपनी तरीके दे नाल कहरे है पर सारे नू दस मार्च तक दा इंतजार करना चाहिए फिरी पता लगेगा कि कौन किने पाणी दे विचे नाल ही सुखदेव सिंग्ट इंसा ने बीजेपी पर दे नाल होई गट जोड समेत होर मुद्यां ते बोल दे होई की कुछ किया आउ सुन दे उनन दे जुबानी तर एक्जिट पोल आई है एक्जिट पोल को आप कैसे देख रहे हैं कि पंजाब में आमाधी पार्टी की सरकार को पूर्म हमत दिया जा रहा है जेखिए एक् जाबत हुआ है तेकन अभी मैं कुछ नहीं कहना चाहता मैं कोई इसको बिलकुल रिजक्त भी नहीं करता लेकर मैं समझता हूं कि 10 तारीफ को बेड करना चाहिए उस दिनी मालूम होगा कौन कितना पाणी में है लेकिन सर जिस तरीके से आप मानते हैं कि जो पिछले दिनों किसान अंदोलन हुआ यह सब कुछ उआ इससे जो आपकी गठभंदन बना है इसको कहिना कही नुक्सान होगा नहीं नुक्सान तो शहाए थोड़ा बहुत होगा लेकन मैं समझता हूं कि जो हमने गठभंदन किया है तो हमने किया कि पिजाब और पंत के लिए सेंटर सरकार इसे मिलके ही कोई बात हो सकती है और हमने गठभंदन किया है उसमें कोशिश हो रही है कि इतनी जो इसमें आ रहे हैं इतने कमजोर नहीं है यह दो बग्त दास्तारी को बताएगा क्या आप मानते हैं कि बीजेपी अभी तक तीन कम सीटों पर चुनाओ लड़ती थी लेकिन अब आने अज्जीस तरीके से चुनाओ लड़ा है तो वोट बैंक के साथ साथ सीटे भी बढ़ेंगी देखे वो तो उरकी स्टेटिजी है क्या है वो तो वही जबाद दे सकते हैं लेकर बीजेपी ने बड़ी ताक्ते लड़ाई लड़ी है लेकर मालूमनी क्या कितना सुक्सेस्फबल होते हैं वो तो वक्ति दास्तारी कोई मालूम होगा जो आकडे हैं इस पर आप कितना सहमत रखते हैं? दिखी मैं इस पर इतना सहमत नहीं हो सकता क्योंकि उसके भी डिफरेंट डिफरेंट है एक तो विजे कांग्रिस की सिरकार बना रहा है कोई सोग सीट दे रहा है जड़के पॉसीबली नाजन नहीं आ रहा है इसलिए किसी को कुछ कहना इस वक्त में मुनासव नहीं है मैं समता हूँ हमारे गटक्योड को बहुत कमदोर समझ रहा है इतना हम मारा गटक्योड कमदोर नहीं है